संपूर्ण चानक्यनीती, सत्रहवा आध्याय एक जिस प्रकार पर पुरुष से गर्ब धारन करने वाली स्त्री शोभा नहीं पती, उसी प्रकार गुरु के चरनों में बैटकर विद्या प्राप्त न करके इधर उधर से पुस्तके पढ़कर जो ग्यान प्राप्त करते हैं, वे विद्वानों की सभा में शोभा नहीं पात तीन, तप में असीन शक्ती है. तप के द्वारा सभी कुछ प्राप्त किया जा सकता है. जो दूर है, बहुत अधिक दूर है, जो बहुत कटिंता से प्राप्त होने वाला है और बहुत दूरी पर स्थित है, ऐसे साध्य को तपस्या के द्वारा प्राप्त किया जा सकता है. अ से उत्तम है. सज्जन्ता सबसे बड़ा गुन है, यश सबसे उत्तम अलनकार आभुशन है, उत्तम विद्या सबसे श्रेश्ट धन है और अप्यश्मृत्यु के समान सरवादिक किष्टकारक है. पांच, जिसका पिता समुद्र है, जिसकी बहन लक्ष्मी है, ऐसा होते हुए भी शंक विक्षा मांगता है. शे, शक्तिहीं मनुष्य साधू होता है, धनहीं व्यक्ति ब्रह्मचारी होता है, रोगी व्यक्ति देववत्त और बूरी स्त्री पतिवरता होती है. साथ, अन्नदान वर जल्दान से बड़ा कोई अन्य दान नहीं, ध्वादशी तिथी के समान कोई अन्य तिथी नहीं, गायतरी मंत्र के समान कोई अन्य मंत्र नहीं और माता के समान कोई दूसरा देवता नहीं. 8. तक्षक एक सांप का नाम के दांक में विश होता है, मक्खी के सर में विश होता है, विच्शु की पूंच में विश होता है, परंतु दुष्ट व्यक्ति के पूरे शरीर अर्थात सरे अंगों में विश होता है 9. पती की आग्या के बिना जो स्त्री उपवास और व्रत करती है, वह अपने पती की आयू को कम करने वाली होती है, अर्थात पती को नश्ट करके सीधे नर्प में जाती है 10. स्त्रीनतो दान से, न सैकरो उपवास व्रतों से, न तीर्थाटन करने से उस प्रकार से शुध हो पाती है, जैसे वह अपने पती के चरंड जल से शुध होती है 11. पेरों के धुने से बचा हुआ, पीने के बाद पात्र में बचा हुआ और संध्या से बचा हुआ जल कुत्ते के मूत्र के समान है उसे पीने के बाद ब्राह्मन, क्षत्रिय और वैशिय चंद्रायन व्रत को करेक तभीवे पवित्र हो सकते है 12. हाथ की शोभा दान से होती है, न की कंगन पहनने से, शरीर की शुधी स्नान से होती है, न की चंदन लगाने से, बड़ों की त्रिप्ती सम्मान करने से होती है, न की भूजन कराने से, शरीर की मुक्ती ज्यान से होती है, न की शरीर का श्रिंगार करने से 13. नाई के घर जाकर केश कटवाना, पत्थर पर चंदन आधी सुगंदित द्रव्य लगाना, जल में अपने चेहरे की परच्छाई देखना, यह इतना अशुब माना जाता है कि देवराज इंद्रभी स्वयम इसे करने लगे तो उसके पास से लक्षमी अर्थाध्धन नश्ट हो जाती है. 14. तुंडी, कुंद्रू, को खाने से बुद्धी ततकाल नश्ट हो जाती है, वच्छ के सेवन से बुद्धी को शीक्र विकास मिलता है, स्ट्री के समागम करने से शक्ती ततकाल नश्ट हो जाती है और दूद के प्रयोग से खोई हुई ताकत ततकाल वापस लोट आती है। पशुओं की अपेक्षा मनुश्यों में केवल ज्यान, बुद्धी, एक विशेश गुन, उसे अलग से प्राप्त है। परन्तु भौरों के न रहने से हाथी के गंडस्तल की शोभा नश्ट हो जाती है। यद्यपी तू सांपों का घर है, फलहीन है, कांटेदार है, टेरी भी है, कीचर में ही पैदा होती है, बड़ी मुश्किल से तू मिलती भी है, तब भी सुगंध रूपी गुन से तुम सभी को प्रिया लगती हो। वाकई एक गुन सभी दूशों को नश्ट कर देता है, चानक्यनीती। कैसी लगी आपको हमारी ये वीडियो जरूर बताए और आगे भी ऐसी वीडियो सबसे पहले प्राप्त करने के लिए अभी सब्सक्राइब करें। प्रेच्ज कर बस्क्राइब कर दें।